जय माता दी, Radhe Radhe, welcome to my channel. आज इस वीडियो में आप विवाह पंचमी की पूजा विधि देखेंगे। अगहन मास के शुक्ल पक्ष की जो पंचमी होती है उसको हम विवाह पंचमी कहते हैं। इस दिन भगवान श्री राम और माता सीता का विवाह हुआ था। जैसे हम फागुन के महीने में माता गौरी और शंकर भगवान की शिवरात्रि मनाते हैं, उस दिन उनका विवाह हुआ था, वैसे ही हम विवाह पंचमी मनाते हैं। तो मेरे पास राम दरबार नहीं है, मैं तुलसा जी और विष्णु भगवान की पूजा करके आपको दिखाऊंगी। विष्णु भगवान के ही अवतार हैं भगवान श्री राम। तो अगर हमारे पास कोई मूर्ति नहीं है, कोई तस्वीर नहीं है और हमें वो व्रत त्यौहार करना है तो हम इस प्रकार कर सकते हैं। इसलिए मैं आपको बहुत ही सरल विधि से पूजा करके दिखाती हूँ। आप मेरे चैनल पर बने रहिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा। बहुत सरल तरीके से मैं आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियो लेकर आती हूँ। ये पूजा मैं किस प्रकार करती हूँ वो मैं आपको दिखा रही हूँ। बहुत सारे बहन भाइयों के कमेंट्स आते हैं, बहुत बच्चियां होती हैं वो फ़ोन करती हैं या मैसेज डालती हैं कि हमारे पास ये भगवान नहीं है तो हम ये पूजा कैसे करें। तो मैं आपको बहुत सरल तरीके से अपने चैनल पर ये सब पूजाएं दिखाती हूँ। हमारे चैनल पर आपको सभी व्रत त्यौहार, पूजा पाठ, विधि नियम बहुत ही सरल तरीके से मिलेंगे। तो ये देखिए, हमें एक पटले पर गंगा जल के छींटे देकर उसको साफ कर लिया था और उस पर मैंने चौक पूरा है। ये मैंने हल्दी से पूरा है, आटे से और हल्दी से ही चौक पूरना चाहिए क्योंकि ये बहुत शुभ होता है। और हल्दी विवाह के कार्यक्रम, जो भी हमारे यहाँ शुभ कार्यक्रम होते हैं, कोई भी संस्कार विधि होती है, हल्दी को बहुत शुभ माना जाता है। तो ये देखिए, ये मेरे पास भगवान विष्णु हैं और मैं इनकी पूजा करती हूँ। और ये तुलसा जी हैं, तो तुलसा जी में ही मेरे शालिग्राम रहते हैं, तो उनको भी मैंने श्रृंगार दे दिया है क्योंकि हम उनको गमले में से हटाते नहीं हैं, उसी में रखे रखते हैं। ये पूजा की सामग्री है। विवाह का जो वर्षगांठ मनाई जा रही है तो फल, मिठाई, मेवा, पूजा का सभी सामान मैंने रखा हुआ है। श्री राम भगवान के लिए पीला वस्त्र और माता सीता के लिए लाल चुनरी है। माता को आलता अवश्य चढ़ाना चाहिए, श्रृंगार का सामान चढ़ाना चाहिए। जैसे मैंने आप देख रहे हैं कि माता को चूड़ी पहनाई है और ये माला पहनाई है। हम माता को मंगलसूत्र भी पहनाएंगे, बिछुआ भी पहनाएंगे, लेकिन सभी पूजा करने से पहले हमें संकल्प लेना चाहिए और हमें गणेश भगवान की पूजा ज़रूर करनी चाहिए। तो मैंने गणेश भगवान को तुल जो सुपारी होती है उसी पर कल, कलावा लपेट कर मैं बनाती हूँ, फिर उनका हम मैं गमले में ही दबा देती हूँ उनको विसर्जन के लिए। तो मैंने यहाँ पर तुलसा जी में ही उनको भगवान गणेश जी को रखते नहीं हैं, इसलिए नीचे रख लिया है। सुपारी विष्णु भगवान के पास रखी हुई हैं, जिनको हमने गणेश भगवान माना है, क्योंकि हम तुलसा जी में गणेश भगवान को नहीं रख सकते थे।
अब मैं माता सीता को ये श्रृंगार दे रही हूँ। तो विवाह पंचमी के दिन प्रभु श्री राम व माता सीता का जो विधि विधान के साथ पूजन करते हैं, कोई भी हमारे बहन भाई हैं जिनको नहीं आती है या उन्होंने अभी तक नहीं की थी, तो वो इस सरल विधि से कर सकते हैं। हमारे जीवन में या विवाह में आने वाली सभी बाधाएं दूर हो जाती हैं। विवाहित लोगों का दाम्पत्य जीवन बहुत सुख में रहता है, सुयोग्य जीवन साथी मिलता है और इनकी पूजा अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी रामचरितमानस के जो बालकांड है उसमें भी ये पूजा बताई है। और इस दिन आप ओम जानकी वल्लभाय नमः इस मंत्र का जाप कर सकते हैं, या फिर आप एक कागज़ और लाल पेन लेकर या एक डायरी बना लीजिए, कॉपी बना लीजिए, उस पर जय सिया राम जय सिया राम 108 बार इस दिन से लिखना शुरू कीजिए। आप देखेंगे आपके सभी काम बनने लगेंगे। यानी 108 की जो माला है वो आप इस तरह से लिख सकते हैं। तो ये देखिए मैं आलता चढ़ा रही हूँ, जिसे मावर कहते हैं। सीता माता को मावर चढ़ाने से जो आलता होता है, महावर चढ़ाने से सभी काम बनते हैं। और आप बालकांड में जो चौपाई है आप वो भी लिख सकते हैं, बोल सकते हैं या अपने मन मन में गुनगुना सकते हैं। सुन सिय सत्य असीस हमारी, पूजहि मन कामना तुम्हारी, नारद वचन सदा सुचि साचा, सो बरु मिलहि जाहि मनुराचा। ये नारद जी ने सीता माता से कहा था। तो ये देखिए पूजा के बाद भगवान को मिष्ठान, फल, मेवा इत्यादि सब भगवान को भोग लगाया जाए, भगवान की आरती की जाएगी। भगवान को एक सिक्का, मतलब आप चांदी का भी चढ़ा सकते हैं, वो भगवान को दक्षिणा स्वरूप रखना है और आप वैसा भी ले सकते हैं। भगवान को नारियल भेंट स्वरूप देते हैं। जो भी हमारे कोई हम विवाह संस्कार करते हैं तो उसमें एक नारियल या गोला, लड्डू, बतासे, ये सब चीज़ें एक दूल्हे को दिया जाता है। तो इसी प्रकार हम ये बहुत सरल तरीके से मैंने आपको पूजा करके दिखाई है, इस तरह से कर सकते हैं। किसी भी पूजा में सं, संकल्प लेना बहुत ज़रूरी होता है। संकल्प लेने की विधि मैं अपनी हर वीडियो में बताती हूँ। आपको सीधे हाथ में जल लेना होता है तीन बार और उसमें फिर बोलना होता है मेधवा माधवाय नमः, केशवाय नमः, ऋषि केशवाय नमः। इस तरह से हम फिर उसके बाद हाथ धो लेते हैं और अपनी कामना बोलते हुए अपनी पूजा को सफल बनाने के लिए भगवान से प्रार्थना करनी होती है। तो इस तरह से मैंने आपको पूजा विधि बता और इसमें व्रत रखने की ज़रूरत भी नहीं होती है। I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। टिल then bye bye, जय माता दी।